हलो फ्रेंड्स, वेलकम टो फुट प्लस स्टार आज हम आपको साउथ इंडियन स्टाइल दही चावल बनाना सिखाने वाले हैं जो की इस समर के लिए बहुत अच्छा ओप्शन है और जल्दी बन जाता है इसके लिए हमें चाहिए दही, हरी मिर्ची, सॉल्ट, हल्दी, कड़ी पत्ता, सरसू, जीरा, उरत दाल, चना दाल, छोटे कटे हुए अद्रक और हिंग इसके साथ हमें लेना है उबले चावल ताकि हम तड़के के बाद चावल में ये सब मिला सके हमें पहले दही को अच्छे से फेट लेना है और उसमें थोड़ा सा सॉल्ट डालना है अब हम तड़के के लिए तड़का वला बाउल चड़ा लेते हैं जैसे ही बाउल गरम होता है हम उसमें तेल डालेंगे हम यूज कर रहे हैं पिनट ऑईल आप चाहिए तो रिफाइन ऑईल यूज कर सकते हैं लेकिन सरसू ऑईल इसमें ज्यादा टेस्ट नहीं देगा ज्यादा तेल की भी जूरत नहीं है इसमें एक छोटा चमच तेल डालें बस काफी है अब तेल गरम हो गया है हम इसमें सरसू और जीडा डालेंगे पहले साथी साथ उड़त डाल और चना डाल डालेंगे हरी मित्ची डालेंगे अद्रग डालेंगे अब कड़ी पत्ता डालेंगे और हीन डालेंगे हमें चाहिए तो हम इसमें हल्डी डाल सकते हैं हल्का सा या फिर विदावट हल्डी इसको हम ऐसे ही डायेकली चावल में डाल सकते हैं अब हल्डी डालके इसे तुरंट बन कर लेना है अब हम इसको दही में तड़का देंगे और अच्छे से मिला लेंगे देखिए ये देखने में कितना कलरफुल दिख रहा है अब हम इसको उबली चावल में डालेंगे चावल ज्यादा गरम नहीं होने चाहिए अगर आप चाहें तो चावल ठंडे भी ले सकते हैं अब हम इसमें ये तड़के वाला दही पूरा डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसमें नमक डालेंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे ये हम प्रशाद में भी चड़ाते हैं आप साउथ इंडियन टेंपल्स में जाएंगे तो आपको ये प्रशाद की रूप में भी दिखेगा ये था हमारा कर्ड राइस साउथ इंडियन स्टाइल में आगे के वीडियो में हम आपको लेमेन राइस टमाटो राइस और टामरिन राइस वगेरा बनाना सिखाएंगे जो की प्रशाद में आज भी चड़ाए जाते हैं ये जल्दी भी बन जाते हैं और टेस्टी भी रहते हैं इसे आप कोई भी पिकल के साथ खा सकते हैं, हमने लिया है टमाटर का अचार, आप चाहें तो आम का अचार ले सकते हैं, नीमबू का अचार ले सकते हैं, या फिर लसुन का अचार भी ले सकते हैं कमेंट सेक्षन में बताईए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेर कीजिए नोटिफिकेशन आइकन दबाईए ताकि आपको हमारे सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें थैंक यू फॉर वाच्छिंग